हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी की प्रिपरेशन चल रही होगी। तो मेरी आवाज़ थोड़ी आज अजीब लग रही होगी क्योंकि मैं बारिश में नहाया था। चलो, RRB PO का एडमिट कार्ड आ चुका है, एक अगस्त और सात अगस्त को एग्ज़ाम है। लिखा है RRB PO प्री, लेकिन हम इसमें पीओ और क्लर्क दोनों का ही लेके चलेंगे क्योंकि दोनों का लेवल और एग्ज़ाम भी ऑलमोस्ट सेम ही होता है। मेरा सात तारीख को है, लेकिन हम एक तारीख को लेके चलते हैं कि अगर एक तारीख को एग्जाम होता है तो क्या STRATEGY रहती, क्या रहना चाहिए, कैसे प्रैक्टिस होनी चाहिए। इस वीडियो में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे ये रहा। सबसे पहले हम देख लेते हैं RRB CLERK. अब देखो RRB clerk, RRB clerk, RRB clerk का एग्जाम कब है? आठ, फोर्टीन और फिफ्टीन को। लेवल सेम रहता है। RRB CLERK क्या होता है? बेसिक। और RRB PO क्या होता है? मॉडरेट। ठीक है। अब देखा जाता है ये जो आरआरबी के एग्जाम होते हैं ये बैंकिंग एग्जाम में सबसे ईजी एग्जाम होते हैं। ठीक है, तो डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन डरने की ज़रूरत इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे टाइम बहुत कम मिलता है और क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं और कट ऑफ भी हाई जाती है। मैंने जैसे यूपी से भरा है तो पिछली बार का याद ही होगा अगर किसी को याद है। ये था मेरा स्कोर, कट ऑफ थी ये, और आज किसी ने याद दिला दी मेरे को ये। चलो, पैटर्न एनालिसिस का मैं बात करूँ तो मैं फोर्टी में से फोर्टी आते ये नहीं बताऊँगा, मैं बता दूँ फोर्टी में आते क्या है। क्वांट के फोर्टी में देखो क्या आता है, पंद्रह वन लाइनर, ठीक है, आ, या तो दस मार्क आएंगे डी आई से या फिर पाँच मार्क्स, और या तो बीस अरिथमेटिक आएगी या फिर पंद्रह। ठीक है, अब आपको पहले देखो क्या है कि ये देखो, ये जो मार्क्स होते हैं फ्री के होते हैं। ठीक है, बहुत सारे लोगों को लगता है कि नहीं फ्री के नहीं होते, लेकिन फ्री के वो एक्चुअल में होते हैं अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है। अरिथमेटिक कुछ ऐसा होता है जिसमें आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो तब भी आपके बहुत चांस होते हैं कि आप छोड़ के ही आने वाले हो, आपसे या फिर नहीं बनने वाली है। ठीक है, तो ये कुछ मैंने एक बेसिक आइडिया दिया पैटर्न का। ये मैं बताऊँगा रीजनिंग के लिए, तो रीजनिंग का भी बेसिक ही होता है। अगर हम देखें तो बीस मार्क्स आते हैं पजल से, और यहाँ पे हमारे बाकी बीस मार्क्स मिसलेनियस से। कभी कभी ये मिसलेनियस के पंद्रह भी हो जाते हैं, तो यहाँ पे ये पच्चीस हो जाते हैं। ठीक है, अब मिसलेनियस में क्या क्या आता है? आ, पाँच नंबर आ सकता है सेटिंग किससे, सिलॉक से, पाँच नंबर अल्फा न्यूमेरिक से, पाँच नंबर इनइक्वलिटी, पाँच नंबर कोडिंग डिकोडिंग, दो से तीन ब्लड रिलेशन, दो से तीन डायरेक्शन सेंस, दो से तीन आ, क्या कहते हैं उसे ऑर्डर रैंकिंग, और कोई टॉपिक रह गया। ठीक है, बस इतने ही होते हैं। तो इन सब में से आते हैं मिला जुला के सबको अरेंज करके आप या तो पंद्रह का बनेगा या बीस का। तो यहाँ पे भी ये आप जितनी जल्दी कर लोगे उतनी जल्दी आप इस पर जा सकते हो। ये भी डुएबल होगी, ये भी डुएबल होगी, लेकिन पजल पहले उठाना कभी भी एक अच्छी चीज़ नहीं होती है। आप पहले ये उठाओ, आप मान लो हम पहले बीस मिनट मान के चलते हैं, मान लो बीस मिनट है आपके पास बस, तो ये पंद्रह क्वेश्चन करने में आपको जितना कम टाइम, मतलब आप आठ मिनट लगेगा आपको आठ मिनट में ये सारे क्वेश्चन इतनी जल्दी जल्दी करने हैं, मतलब ये सारे डुएबल हो गए, बहुत ईजी होंगे। ऐसा भी नहीं कि बहुत टफ पूछा है, पीओ लेवल है तो एकदम बहुत हाई लेवल होगा। ठीक है, RRB PO, SBI PO नहीं है। ठीक है, तो लेवल एकदम डिसेंट होगा जैसा हम क्लासेस में करते हैं। मॉक से थोड़ा ईजी होगा, जैसे हम जो भी अपने आशीष सर की या फिर आशीष सर की नहीं अंकुश सर की क्लासेस में जैसे देखते हैं, ठीक है, तो वैसे ही बिल्कुल ईजी ईजी होगी, ठीक है। पजल में हो सकता है कि आपको एक ट्रिकी पजल मिली मिले, शायद वो अनसर्टेन वाली होनी चाहिए, तो वो ट्रिकी नहीं होगी, वो एक्चुअल में वो टाइप आपका वीक होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मेरा है अनसर्टेन वाले में अगर ऐसा दे रखा है कि कोई साउथ कोई ईस्ट फेस कर तो मुझसे थोड़ी सी नहीं बनती है, लेकिन वही अगर सारे नॉर्थ फेसिंग है सारे साउथ फेसिंग है तो वो बन जाती है, ठीक है। तो वो एकदम प्रैक्टिस पर डिपेंड करेगा। अभी हम इसी पे बात करेंगे कि हमको प्रैक्टिस करनी क्या है। सेम टाइम ब्रेकडाउन आया, देखो अब टाइम ब्रेकडाउन आपको क्या है, सबसे तीन चीज़ें बताऊंगा इसमें। देखो एक होता है टाइम ब्रेकडाउन twenty three twenty three twenty two का, ये एक यूरो रूल होता है। इसमें हम ट्वेंटी थ्री उसको देते हैं जो हमारा स्ट्रॉन्ग पार्ट है और ट्वेंटी टू उसको देते हैं जो हमारा वीक पार्ट है, ठीक है। फिर एक आता है बीस पच्चीस का, जिसमें हम बीस उसको देते हैं जिसमें हम वीक हैं और हम पच्चीस को देते हैं जिसमें हम स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है। अब जैसे इसमें देखो, अगर इसमें बताऊँ तो मैं स्ट्रॉन्ग हूँ रीजनिंग में, तो मैं रीजनिंग में तेईस मिनट दूंगा, और वीक मैं थोड़ा सा क्वांट में थोड़ा सा वीक हूँ तो मैं बाईस मिनट उसको दूंगा। सेम यहाँ पे देखो, अगर मैं स्ट्रॉन्ग हूँ देखो रीजनिंग में, तो मैं बीस ही दूँ, बीस ही दूंगा रीजनिंग को, लेकिन पाँच मिनट में एक्स्ट्रा तब दूंगा जब मुझे पूरा कॉन्फिडेंस होगा कि मैं अपना जो है पाँच मिनट एक्स्ट्रा देके, यानी पच्चीस मिनट रीजनिंग को देके चालीस में से चालीस ले सकता हूँ, तो मैं तभी यहाँ पे रीजनिंग रखूँगा, वरना मैं यही वाला रूल फॉलो करूँगा। जब मुझे लगता है कि मैं चालीस मिनट ले सकता तो मैं तेईस मिनट से ज़्यादा रीजनिंग को नहीं दूंगा, ठीक है। एक ये हो गया। तीसरी STRATEGY है जो कि बहुत स्टूपिड है, लेकिन बहुत से लोग उसे फॉलो करते हैं। आ, वो ये होता है कि वो पहले क्या करते हैं, रीजनिंग के मिसलिनियस सारे सॉल्व कर लिए, क्वांट के मिसलिनियस सारे सॉल्व कर लिए, मिसलिनियस इन द सेंस जो भी हमारा वन लाइनर और डे आता है ईजी वाले, ठीक है। तो ये लोग वो सॉल्व कर लेते हैं चालीस मिनट में, ठीक है। मतलब रीजनिंग में भी वो ऑलमोस्ट बीस तक ले लेते हैं, क्वांट में भी ऑलमोस्ट वो बीस तक ले लेते हैं, बाकी एंड में पाँच मिनट बचते तो उसमें वो इधर उधर का कर देते हैं, तो ये बेकार होता है, ये नहीं करना चाहिए, ठीक है। पहले एक पार्ट ख़त्म करो फिर दूसरा पार्ट ख़त्म करो, क्योंकि हमारा माइंड ना एक मतलब एक होता है ना उस मोड में चला जाता है। जैसे क्वांट के मोड में है तो आप क्वांट के मोड से फिर रीजनिंग जा रहे हो, फिर वापस क्वांट में आ रहे हो, तो उस मोड में आने में टाइम लगता है, तो वो नहीं हो पाता, ठीक है। लर्न फ्रॉम योर मॉक्स। अब क्या लर्न करना है, देखो अगर आप मॉक्स नहीं दे रहे थे तो शुरू कर दो, अगर दे रहे थे तो, तो पहला एक काम करो, पहला आप पीछे अपना देखो ट्रेंड, अपना अपना खुद का ही देखो मार्क्स आपके कैसे है, आपके नीचे जा रहे हैं या ऊपर जा रहा है, जो भी आपका ग्राफ जा रहा है मार्क्स का, ठीक है। सेकंड, आप सिर्फ पांच टॉपिक नोट करो जिसके क्वेश्चन आपके गलत हो रहे थे, ठीक है, और उन पर वर्क करो अच्छे से, ठीक है। थर्ड अगर मैं बताऊं तो थर्ड आप ये करो कि जब आप भी उसको प्रैक्टिस कर, जब जैसे जितने मान लो आपने अभी तक दस दस मॉक दे रखे हैं, तो आप अभी से लेकर आने वाले दिन तक आप डेली एक जो है दोबारा पूरा पूरा सॉल्व करो, आराम से बैठ के उसका एक्सप्लेनेशन देख के, अच्छे से आंसर देख के समझ के, ठीक है। मैंने आज भी किया था। चलो अब मैं उनकी बात करता हूँ जो मॉक नहीं दे रहे थे, तो मॉक देना आप सबसे पहले स्टार्ट करो। टाइमिंग अपनी देख लेना, जैसे मेरी टाइमिंग आठ बजे की है तो मेरा एग्जाम होपफुली नौ बजे हो जाएगा, तो कोशिश करो कि आप नौ बजे ही, नाइन ए एम ही, मतलब उसी टाइम पे आप एक मॉक देने बैठो, ठीक है। आपको मॉक देने में कितना टाइम लगता है, एक घंटा तीस मिनट। कैसे? पैंतालीस मिनट का मॉक होता है और पैंतालीस मिनट आराम से दो उसको एनालिसिस करने में, ठीक है। अच्छे से एनालिसिस करो। एनालिसिस कैसे करना है उसका, आप पहले करते हैं हम जो रॉन्ग होते हैं वो, फिर जो हमारे जो मिस होते हैं उसको हम सॉल्व करते हैं। पहले रॉन्ग वाले जो भी होते हैं उसको हम दोबारा सॉल्व करते हैं, फिर मिस वाले सॉल्व करते हैं, फिर जो हमारे मिस हो गए, फिर जो हमारे राइट हुए पर जिसमें हम हमको टाइम लगा, फिर वो सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये पैटर्न बना के रखो। डेली एक मॉक आप दे सकते हो, अगर आप दो कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। आप ऐसा कर सकते हो कि आपने सुबह प्री, आपने सुबह दे दिया पीओ का, और मान लो आप डेढ़ बजे डेढ़ बजे नहीं, आप मान लो नौ बजे देते हो पी पीओ का, तो आप एक या दो बजे दे सकते हो क्लर्क का, या फिर आप रात को भी दे सकते हो, ठीक है। और आप इसमें स्ट्रेटेजीज अप्लाई करो जितना हो सके। आप किसी में पहले क्वांट्स पहले स्टार्ट करो, किसी में आप पहले रीजनिंग स्टार्ट करो, किसी में पहले आप पजल से स्टार्ट करो, किसी में पहले आप मिसलेनियस स्टार्ट करो, किसी में पहले आप वन लाइन से स्टार्ट करो, किसी में पहले आप डीआई से स्टार्ट करो, किसी में पहले आप अरिथमेटिक से स्टार्ट करो, ठीक है। तो यही टाइम है कि आप स्ट्रेटजीज बनाओगे, ठीक है। यहाँ पे एक्सपेरिमेंट कर सकते हो आप। एग्जाम हॉल में जाके एक्सपेरिमेंट बिल्कुल मत करना, मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस बताता हूँ, ठीक है। देखो मेरा था RRB PO का एग्ज़ाम था, ठीक है। तो मैं आपको पहले अपना रीजनिंग का स्कोर बताता हूँ। तो मेरा रीजनिंग का स्कोर I don't know कितना आया था, थर्टी एट पॉइंट फाइव था समथिंग, ठीक है। और अगर मैं क्वांट का स्कोर बताऊँ तो सोचो वो बताने लायक ही नहीं है, मतलब दस से भी कम था वो इस तरफ, ठीक है। क्योंकि मैंने वहाँ पे एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करी, मैंने वहाँ पे पहले अरिथमेटिक उठा ली, जबकि मैंने एक भी मॉक में अरिथमेटिक पहले कभी नहीं उठाया था, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं करनी आपको अभी से, मतलब आप मान लो अभी तक आप चौदह दिन है, आप दस मॉक भी दे लेते हो, दस तो ठीक है, दस मॉक भी देना बहुत है, क्योंकि उसका आप क्लर्क के लिए भी तो उसके बाद से भी मॉक दोगे, ठीक है। अब दस मॉक भी अच्छे से देते हो तो उसमें आपको खुद ही पता चल जाएगा आपको स्ट्रेटेजी क्या चूज़ करनी है। आप हर एक मॉक ऐसे मत देना कि आपने आज एक मॉक खोला, दिया, सबमिट, एनालिसिस खत्म, दूसरा दिन आया सेम तरीके से मॉक दिया, दिया, सबमिट, एनालिसिस, ऐसे नहीं करना। आप वीक जोन्स देखो, जैसे आपने पहले आज मॉक दिया तो आपने पाँच पॉइंट लिखे उसमें कि आपकी पजल वीक आ रही है, फिर आपने उसमें लिखा कि आपका वन लाइनर वीक आ रहा है, तो आप पहले पजल बनाओ। जैसे आपकी पजल वीक आई है तो आप उसी दिन वही सेम टाइप की पजल आठ नौ बनाओ। आपका वन लाइनर वीक है तो आप वन लाइनर की प्रैक्टिस करो। आपने देखा कि आपसे डी आई नहीं बननी पाई चार्ट वाली, आप वो प्रैक्टिस करो, देन आप नेक्स्ट मॉक दो, तो आप देखो कि आपने जो प्रैक्टिस किया उससे आपका इंप्रूवमेंट हुआ कि नहीं, ठीक है। अगर आप डेली वन परसेंट भी कर रहे हो तो आप फोर्टीन डेज में फोर्टीन परसेंट इंप्रूव तो करोगे कम से कम, ठीक है। तो मैंने एडिशन करके बताया, अगर आप मल्टीप्लाई करें, मान लो आप डेली एक दो परसेंट कर रहे हो और ऐसी डबल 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 मतलब कंपाउंड चल रहा है तो, तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा ये, ठीक है। चलो इस पर नहीं जाते, ये थोड़ा हाई लेवल बात कर दी मैंने। कट ऑफ ट्रेंड बताऊँ अगर मैं, तो मैंने यूपी से भरा था, तो मिनिमम कट ऑफ कितनी आती है, मे बी फोर्टी थ्री के आसपास जाती है मिनिमम कट ऑफ, ठीक है। मैक्सिमम शायद सिक्सटी सिक्स पॉइंट समथिंग थी, ठीक है। तो हम एवरेज देखें तो कट ऑफ मतलब ठीक ठाक जाती है। हम 43 देखें, 66 देखें तो उनका कोई बनता तो नहीं है। इनका अगर हम देखें तो 55 वैसे एवरेज बैठ रहा है, ठीक है। और 55 अगर 80 का है तो 55 80 का एवरेज अगर देखें तो ये ऑलमोस्ट 60-70% है, 70% है। तो आपको लेके चलना है, आपको 70% से प्लस ही स्कोर करना है। स्कोर के बल्कि अटैम्प्ट तो आप अपने लेके अटैम्प्ट आपको 65 प्लस लेके चलना है, ठीक है। 70% है ये, 70%, ठीक है। और 65 प्लस पीओ में। और आपको क्लर्क की बात करें तो क्लर्क में तो आप 80 का ही लेके चलोगे, 80 में से 80 ही करके आने हैं आपको, ठीक है। ये सब भी छोड़ो, ये सब भी फालतू बात है, कट ऑफ वट ऑफ देख के कुछ नहीं होता, ठीक है। हाउ टू अटेम्प्ट मॉक, अभी देखो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया हाउ टू अटेम्प्ट मॉक के बारे में, ठीक है, कि आपको डेली कम से कम एक मॉक तो देना ही है, दो दे सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। उसमें एनालिसिस करो अच्छे से, आप उसको अटेम्प्ट करने टाइम में देखो, आप फर्स्ट मॉक ऐसा दे सकते हो कि आपने मॉर्निंग मॉर्निंग मॉक दिया तो उसमें आपका टारगेट होना चाहिए कि, या हो सकता है कि आपको उसमें मार्क्स लाने हैं। और जब सेकंड मॉक देते हो उसमें आपका टारगेट, उसमें आपको हो सकता है कि आपको उसमें ये करना है कि आपको आपको उसमें STRATEGY निकालनी है, आपको उसमें एक्सपेरिमेंट करने हैं। सुबह जो मिस्टेक्स थी वो देखने के बाद आप दोबारा उसमें अप्लाई करो कि अच्छा मैंने वो मिस्टेक की थी तो इस वाले मॉक में नहीं करूँगा तो कैसा स्कोर रहता है, ठीक है। तो ये टाइम है। देन हमारे पास आ गया पास्ट हार्डवर्क ही मैटर करेगा, ये सबसे बड़ी बात है। 14 डेज़ में आप ये मत सोचना कि 14 अभी आपके 50 मार्क्स आ रहे हैं तो 14 डेज़ में आप 70 प्लस चले आओगे, नहीं जाने वाला, मैं अभी बता देता हूँ, नहीं जाने वाला, इतना आराम से नहीं होगा ये, ठीक है। क्योंकि मेरे अभी क्या ही बताऊँ मैं, 64 टू 66 या 70 मान लेते हैं, इतने अटैम्प्ट रहते हैं मेरे, और मेरे मार्क्स अभी तक एक में भी 60 प्लस नहीं आया, ठीक है। मेरे मार्क्स 55 58 ऐसे आए आ रहे हैं, ठीक है। तो ये मैक्स मैं अगर मैं जितना भी कोशिश कर लूँ तो मेरे मॉक में मार्क्स मैक्स 60 प्लस हो जाएंगे, और 60 प्लस अगर मॉक में है तो यानी एग्जाम लेवल में 64 से सेवन, 64 टू 66 ही मार्क्स आएंगे मेरे एग्जाम में, ठीक है। फैक्ट है, ऐसा नहीं सोचना कि नहीं होता ऐसा, ये फैक्ट है, इतना ही है, इससे ज़्यादा कुछ जितना भी कर लूँ नहीं होने वाला। चलो ठीक है, तो आपने जितनी पहले मेहनत की है उसी से फ़र्क पड़ेगा। इस 14 डेज़ में आपकी जितनी मेहनत है, मान लो आपके 50 आ रहे हैं तो पहले ये 14 डेज़ में आपका काम है कि इस 50 को रिटेन करना है, ठीक है। देन आपको इस 50 को थोड़ा बढ़ाना है, तो ये 50 से आप 60 तक आराम से ले आ सकते हो अगर आप ठीक से मेहनत करते हो तो, ठीक है। तो आई होप मैंने मोस्टली चीज़ें बता दी है कि हाँ डेली प्रैक्टिस का बताना है। डेली प्रैक्टिस का देखो तीन बिहाफ पे प्रैक्टिस करना है। एक तो जो आप लर्न कर रहे हो डेली, ठीक है, तो उसका प्रैक्टिस करना है। सेकंड जो मॉक्स में आपके रॉन्ग आ रहे हैं, ठीक है, उसकी प्रैक्टिस करनी है। देन थर्ड आता है हमारा मिक्स।
मिक्स प्रैक्टिस करनी है। मिक्स प्रैक्टिस मतलब जैसे लर्न किया आपने कोई आज नया टॉपिक आपने लर्न किया, फॉर एग्जांपल हम मानते हैं आज आपने लर्न किया है रेशियो, तो आपको रेशियो के क्वेश्चन तो उस दिन लगानी है। फिर आपने देखा मॉक में आपके, मैं भी सिर्फ पॉइंट का बता रहा हूँ, आप इसी चीज़ को बाकी जैसे रेशियो मान ला आपने रेशियो लर्न किया और यहाँ पे आपने लर्न किया कोडिंग डिकोडिंग, उसमें कोडिंग आपने किया रीजनिंग में, तो आपको कोडिंग की प्रैक्टिस तो करनी है, ठीक है। देन हमारे पास आ गया मॉक। मॉक में मान लेते हैं आपका मॉक में जो है रेशियो नहीं, आपका परसेंटेज परसेंटेज जो है वो गलत हो रहा है, तो आपको परसेंटेज की प्रैक्टिस करनी है उस दिन, मतलब उस दिन से और अच्छे से थोड़ा सीखना है उस चीज़ को। और हम मान लेते हैं सिलॉक्स आपके रीजनिंग में गलत हो रहा है, तो आपको सिलॉक्स का कॉन्सेप्ट देखना है, समझना है क्यों गलत हो रहा है। हमारे पास मिक्स प्रैक्टिस, तो हमको पता है अस्सी क्वेश्चन आते हैं, तो आपको कम से कम इसका डबल टारगेट करना है। ये मॉक सेट के बता रहा हूँ मैं, तो यानी आपको कम से कम अस्सी रीजनिंग के क्वेश्चन डेली और अस्सी क्वांट के क्वेश्चन डेली प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पे हमारे पास आ गए एक सौ साठ क्वेश्चन, ठीक है, प्लस एट्टी क्वेश्चन हमारे पास मॉक से आ गए, तो दो सौ चालीस क्वेश्चन, ठीक है। तो प्लस हमारे पास ये जो हमारे ये वाले थे, ये वाले गलत और ये वाले, ये जो सीख रहे थे और ये गलत वाले, ये हम अगर ले लेते हैं तो ऑलमोस्ट आपको टू फिफ्टी से three hundred question per day practice करनी ही पड़ेगी, ठीक है। मैं क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, सेट की बात नहीं कर रहा हूँ, क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। ढाई सौ मतलब अगर देखो, मैं देखो रीजनिंग का ढाई सौ बताता हूँ कैसे आएंगे। रीजनिंग के ढाई सौ क्वेश्चन करने हैं मुझे, तो मैं कैसे करूँगा। सबसे पहले मैंने कर ली डेली, देखो चार पजल आती है, मैं डेली आठ पजल कर लूँगा, आठ पंजे चालीस, चालीस क्वेश्चन यहाँ से हो गए। एक मैंने मॉक दिया था, चालीस क्वेश्चन वहाँ से मेरे को मिल गए, ठीक है। कोडिंग कोडिंग में दो सेट कर लूँगा, दस क्वेश्चन मुझे वहाँ से मिल जाएंगे, दस लॉक्स कर लूँगा, दस इनइक्वलिटी कर लूँगा, ठीक है, दस ब्लड रिलेशन, दस डायरेक्शन सेंस, ठीक है, दस अल्फा नंबर एक, कितने हो गए चालीस, अस्सी, ये सौ, एक सौ बीस, एक सौ, एक सौ, हाँ, एक सौ बीस, एक सौ तीस, चालीस, तो एक सौ चालीस तो ऐसे हो गए, ठीक है। बाकी एडिशनल आप जो डेली मिक्स प्रैक्टिस कर रहे हो, क्लास में प्रैक्टिस होगा, तो वो भी आपकी काउंट हो जाएंगी, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा टारगेट लगता है, लेकिन है नहीं, वो थोड़ा सी है अगर करने जाओगे तो। क्वांट में थोड़ा मुश्किल हो सकता है, तो क्वांट में अगर आप वन फिफ्टी प्लस क्वेश्चन भी कर लेते हो डेली मिक्स प्रैक्टिस, बल्कि क्वांट में ज़्यादा हो जाएगा। अगर मैं थर्टी सिंप्लीफिकेशन एक दिन में कर लूँ, दस क्वाड्रिक कर लूँ, दस नंबर सीरीज कर लूँ, ठीक है, तो पचास तो यही से हो गए, ठीक है, मॉक में चालीस मिल जाएंगे, ठीक है, तो नब्बे यहाँ से हो गए। तो ये देखना पड़ेगा आपको, ठीक है, क्वेश्चन बढ़ाने पड़ेंगे। आपको लग रहा है कि बहुत बड़ा टारगेट है, लेकिन अब एग्जाम का लेवल भी देखो, बहुत सारे में सेवेंटी सेवन तक भी कट ऑफ गई है, सोचो एटी में से, ठीक है। तो ये थोड़ा आपको जब तक आप खुद को पुश नहीं करोगे ना, आपका माइंड कंफर्ट में ही रहेगा। आपका माइंड ही अभी कंफर्ट में बना हुआ है कि फिफ्टी फाइव सिक्सटी इतने में ही बना हुआ है, तो वो उतने में ही रहेगा जब तक खुद को प्रेशराइज नहीं करोगे ना। यहाँ पे बात की थी टाइम की, आप खुद ही सोचना है कि एग्जाम में कुछ भी पूरे अस्सी क्वेश्चन में कुछ भी ऐसा होता है जो आपको नहीं आता, आप बाद में सॉल्व करने बैठते तो वो सॉल्व हो जाता, तो आपको ऐसे मतलब टाइम ही तो नहीं है। अब बाकी क्वेश्चन में टाइम बचा, प्रैक्टिस करके, मतलब आप अगर एक मिनट लेते हो एक क्वेश्चन में, आप कोशिश करो कि फिफ्टी सेकंड जाए, तो यानी आप छः क्वेश्चन में एक मिनट बचा ले रहे हो ना, है ना, तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। फिर उस एक मिनट में आप एक और क्वेश्चन बना लोगे, तो ऐसे आपको STRATEGY बनानी पड़ेगी, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी होगा।
ठीक है, तो आई होप मैंने थोड़ा अच्छे समझाया। अभी एक मेरे पास खाली पेज है, मैं उसमें थोड़ी सी बातें और बोल लेता हूँ, वैसे मैं बहुत बकवास कर चुका हूँ। ठीक है, तो हम देख लेते हैं RRB है। ठीक है, तो हमारे पास PO आ गया एक और सात तारीख को, हमारे पास फिर CLERK आ गया आठ से लेकर पंद्रह तक। ठीक है, अभी अभी देखो जिसके पास पंद्रह का एग्ज़ाम है उसके पास बहुत सारा टाइम है अभी पास, और जिसका सात का एग्ज़ाम है उसके पास ट्वेंटी वन डेज़ है। ठीक है, तो ट्वेंटी वन डेज़ में बहुत ज़्यादा कुछ हो सकता है, मतलब एक ऑलमोस्ट सेवन डेज़ एक्स्ट्रा, तो बहुत कुछ हो जाएगा। तो उसके बाद भी आपका PO का पेपर भले ही, मतलब PO के पेपर में तो अटैम्प्ट कम भी रहते हैं, मतलब साठ सत्तर भी रहते हैं तब भी चलेगा, लेकिन CLERK में सत्तर प्लस ही होना चाहिए। फिर CLERK के लिए को भी देखो आपको कितना टाइम है। ठीक है, अगर मैं सात तारीख को एग्जाम देता हूँ, किसी का सात तारीख और सात तारीख को ख़त्म है, और नेक्स्ट मान लेते हैं अगर हम आठ को नहीं पढ़ा, चौदह पंद्रह को पढ़ा है, तब भी आपका आराम से एक वीक और है, तो आराम से चीज़ें हो जाएंगी। ठीक है, अच्छे से अटैम्प्ट करो, चीज़ें समझो। ठीक है, प्रैक्टिस का कंटेंट चाहिए, सबसे अच्छी चीज़ है। देखो Telegram Group में जाना, ज्वाइन ना करो तब भी चलेगा। ठीक है, previous year question paper download कर लेना। ठीक है, सॉल्व करना। देखो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, अगर तीन साल के भी लगा लेते हो तो एक सौ बीस क्वेश्चन आपको वही से मिल गए, सिर्फ रीजनिंग के, और एक सौ बीस सिर्फ क्वांट के। ठीक है, फिर उसके बाद हम आते हैं, अगर देखा जाए तो, तो, तो ये भी देखो तीन साल के हैं सिर्फ PO और PO के, CLERK के देखे तो फिर CLERK के भी एक सौ बीस, एक सौ बीस मिल जाएंगे आपको। देन मैंने टॉपिक वाइज वहाँ पे हर टॉपिक का एक इंडिविजुअल पीडीएफ दे रखा है, गवर्नमेंट चलो साइट का नाम लेता, कॉपीराइट आएगा, तो जिस भी जो भी साइट है तो उस साइट का मैंने पीडीएफ दे रखी है। ठीक है, तो वो टॉपिक वाइज आप डाउनलोड करना। जैसे आपको लगता है कि आपका कोडिंग डिकोडिंग वीक है तो कोडिंग डिकोडिंग की पीडीएफ डाउनलोड करके आप उसको प्रैक्टिस करना, पूरा सॉल्व करना। कितना टाइम लगेगा, हार्डली तीन चार दिन लगेंगे पूरी पीडीएफ सॉल्व करने में। सेम औरों का भी है। ठीक है, अच्छी बात यहाँ पे ये है कि आपके पास ये BANKING Prep है इंस्टाग्राम पे, तो आपको कोई डाउट होता है किसी चीज़ को लेके तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मैं अभी थोड़ा कम ऑनलाइन आता हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा, थोड़ी तबीयत ख़राब है मेरी, जो भी है। ठीक है, तो मैं थोड़ा मतलब ऑनलाइन में आता रहता हूँ, तो आप मुझे क्वेरीज भेज सकते हो, तो मैं जिस टाइम भी ऑनलाइन आता हूँ मैं वो देख लूँगा, फिर वो आपको मैं बता दूँगा। तो आपको डाउट रखने की ज़रूरत नहीं है, आप ये मत सोचना कि कोई चीज़ दिक्कत होगी तो कैसे। ठीक है, आप बस स्टार्ट करो, करते रहो करते रहो करते रहो, जहाँ पे डाउट आता है मुझे मैसेज कर सकते हो। मुझे समझ नहीं आएगा तो मैं अपने सीनियर से पूछ लूँगा, आपको फिर चल ही जाएगा पता। ठीक है, तो आई होप मैंने थोड़ी बहुत आपकी हेल्प की होगी। मैंने बहुत टाइम ले लिया, पता है बहुत बकवास कर रहा हूँ। ठीक है, कोई नहीं, चलो ऑल द बेस्ट, अच्छे से देना एग्जाम।